हेलो फ्रेंट नमस्क्राइब बंदू से हमाँ साथ है स्रीय एड़ोकेट मिस्टर सेज कुमार सिंग जो कि हम स्री सेज कुमार सिंग जी एड़ोकेट से पूछेंगे आप लोग प्लीज इस वीडियो को शेयर करिए लाइक करिए और जितना हो सके उतना लोगों तक पहुंचाएए ताकि अवेर्नेस फैल सके और लोगों को पता सब सके कि अगर किसी के साथ गलत हुआ है तो किस तरीके से वो इंसाफ लें और बेल आइकन को जरूर दबा दीज कि हमारा कानून भारतिये दंद सहिता बहुत समझना खुड़ा जटिल है जो लोग लाह नहीं जांते हैं फर्क है ये स्यापीन नहीं है ये पट्करिया है वही सियापीसी है तो इसमें अभ्योग दो अभ्योग लगने से तो अभ्योग कोई अपरादी नहीं हो जाता ठीक है तो उसकी प्रति कानून में सब्भाव है सब्भाव यह कि उसे ब्यक्तिगत प्रतिरक्षा का अधिकार गया है वह दंड पक्रिया सहिता कि धारा 303 में के तहर जितने अभियुक्त नियाले पर जाते हैं पुलिस द्वारा चाहे रिपोर्ट के मादयन से या सहिम नियाले पर हाजिर होते हैं तो उनको ब्यक्तिगत प्रतिरक्षा का अधिकार गया है अच्छा मौलीक अधिकार उनकी भी रक्षा कियाती है धाराब 20 भातिय सम्मिधान में जो मौलीक अधिकार है सतन तता का अधिकार तो वो अभिर्थ को भी प्राथ है उसको कोशिश हमारी CRPC उसके साथ सभवना रखती कि वो अपने को नेरा प्राद प्राइद कर सकते हैं तो पहरी बात तो रहो गई कि उसको ब्यक्तिगत प्रत्रक्षा का अधिकार प्राथ है 303 में CRPC दारा तो आगे देखिए कोई अबयोग लगाया उससे कोई प्राद का रखती आड़े सकार्टी में पुल् पूरा विश्वास हो जाएगा, पुलिस को हटा देते हैं और फिर कन्फेस पूछते हैं, फिर मजिस्टेट को अगर इत विनान हो जाता है, कि आदमी स्वयम कन्फेस कर रहा है, अब राद सुईकार कर रहा है, तब ही वो माने हो जाता है, इसके अलावा, जब पुलिस इंव को जादा समय तक जेल में यरोधित नहीं रखाया सकता, नमबर एक, नमबर दो अगर पुलिस बिना वारेंट के किसी को ग्रिफतार करती है, तो 24 घंटे ही जेल में रख सकती है, और उससे एडिशनल बस इतना समय जतना दूरी पर मजिस्टेट का न्याले या ठाने से जतन समय और पेडिशनल हो सकता है, तो जब जिस भी न्याले पर हाजिर करते हैं, पुलिस 24 घंटे के बाद, तो वो उस न्याले को यह अधिका, वो भी न्याले बिल दे सकती है, अगर आपके बिल कोई केस में ही made out होता है, अब विल न्याले आपके लिए लुट गुलिस लगा रही है, क्लेम कर रही है कि उचना ने यह अपराधी किया है, तो उस माजिस्टेट उसकी बेल दे सकता है, अच्छा, जी, इसके अलावा आइंटी से विट्टी बेल की भी ब्यस्था किया है, अच्छा, हां। ये चैप्टर 33 वो 436, 37, 37 हैं कि बेल से सम्मलित प्राविधान है तो इसमें एंटिसेफ्टी बेल का भी प्राविधान है कि अगर पुलिस आपको जूठे तंग करती है अगर कहीं कोई दबाव में political या ऐसे भी होता है हो सकता है जो कानून के निर्माता थे वो लोगों को इ अगर नियाले को यह लगता है कि आपके ऊपर सारी अभियोग फरजी तो आपको इसके अलावा अभियूद तो जो है उसके ऊपर कोई बयान नहीं कराया सकता है और अभियूद अगर जेल में है अब वो कोई application देता है डाक्टरी के लिए तो ऐसे चिकत तक ते जो सरकारी डाक्टर हो जिसकी dignity हो जिसकी मानता हो सरकार से उससे पुलिस डाक्टरी कराने के लिए मजबूर है उससे कराना है अच्छा उस certificate लेना ही लेना है उससे medical report लेनी करने में सुग्धा हो जाती है कि जो अभियूद इसको पर लगाए गए है वो सही है कि गलत तो यह पांचे पॉइंट ऐसे हैं जो आपके प्रासंगीख है जिसके आधार पर यह अभियूद के सद्भावना में बनाए गए कभी कभी ऐसा होता है सर कि मतलब पुलिस वाले ही मतलब हर कोई ऐसा नहीं होता लेकिन पुलिस वाले ही कभी कभी सैतानी करते हैं मतलब उनका नेचर अच्छा नहीं होता या फिर करप्शन तो आपको बटा ही है कितना है अपनी सिस्टम में तो उसके कार्शी यह कानून मन लेकिन उनको भी इस चीज का हैसास था कि ऐसा को सकता है और तमाम होते भी तमाम दोग फर जी पसाई जाते हैं तो उनकी लिए है कि उनका हरिस्मेंट ना हो किसी भी तरह से जो बिशिक थीम है जो यह है कि एक भी निरपराधी वेक्टी को सजा ना हो पतलब एक भी यह कानुन जो है अपना सुधरने का मोका देता जो कि अन्य देशों में आइसा नहीं है अगर चोरी किया तो हाथ काट लेगे मतलब जैसा जिस तरह का अपराद उस तरह का दंड़ देखा जाए तो अपना मतलब एक हिमेरेटी के साब से बनाया है जिए आपनी से गलतिया ह है तिक तक भी उसमें बहुत पॉइंट है और साथ भावना पूर्वर के बार आप कई अफराज करते हैं कोई तो वो छम्मे पूरा हम आगे वीडियो में बताएंगे आई पीसी की जो एक्सेप्साल है एक्सेप्सन है चैक्टर 4 में आई पीसी के दंड सहिता दूसरी तो वो जो अपराज है है ना उसमें मैं क्या बता रहा था आपको CRPC 1973 बता रहे था हाँ नहीं हम एक्सेप्सनल चैप्टर बता रहे थे चैप्टर 4 में ऐसे एक्सेप्सन्स हैं ठीक है जिसके आधार पर आप अपरादी होते हुए भी आप अपरादी नहीं है असलन लेजी अजिए आप सेल्फ डिफेंस में अगर आपको कोई मारा हो तो आप अपनी सुरक्षा तो करेंगे उससे हो सकता कि प्रक्षी को चोट लग जाए तो अपर उसको आनिकारित हो जाए ठीक है तो भी आपको डिफेंस प्राप्त है अगर कोई बिक्रिचित्त अगमी है जिम आ कोई अपराद हो जाने में तो यह एक्सेप्संस हैं कोड यह हम आपको अगला वीडियो जो बनाएंगे आईजी सी पे वह हम चैप्टर पॉर पर ही बनाएंगे तो क्या यह सरी यह CRPC खतम जाए अब हम लोग आईजी सी पर जाए तो बहुत है बहुत लाप इंडिया का बह से देखेंगे कि धी ठीक है हम ज्जादा योग गिव लोगों के लिए यह नहीं है कि अगर आपकों सब्सक्राइशन देना चाहते हैं तो विवर्ड सही है कि अपस्चेशन दीजीए हम उसको बहतर करने की कोसिस करेंगे यह हम उन लोगों की मदद करना चाहते है है जो लो कि हमारा कानून कितना सरल है और अव्यक्त से भी अज़ भाव रखता है क्या कहते है उसको दुस्मनी जैसा बेवार करने का नहीं है हमारा कानून सभाव का है और सभाव में आप कोई काम करें अगर आप बैड इंटेंशन नहीं हो आपका तो वह कोई कार या आपका अपराध अपराध कर भिया है बीद की भूल लेकिन अगर तथ्यकत कोई भूल है चूक होती है तो उसके लिए हमारा कानून बहुत ले ब्रद है है ना बहुत बिशाल हिर्दन से मेरा अदमियम मनाया गया है मैं तो अकिल हूँ इसको तोड़ा बहुत समझता हूँ मुझे लगता है कि जिसने भी जब भी यह फार्म हुआ तो बड़े बड़े हिर्दन से इसो दनाया है अगर आप कोई experience advocate है या फिर कोई ऐसे हैं जिन्होंने बहुत अच्छी मतलब लोग के पढ़ाई कर रखी है और उन्हें लगता है कि वह suggestion देना चाहते हैं तो वह दे सकते हैं हो सकता है हम लोग कहीं mistake कर दिये हूं या फिर कुछ कमिया रह गई हूं तो उस पर आप suggestion दे सकते हैं बट कुछ लोगों का video comment आता है जिसमें लोग एकदम से हम लोग को denotivate करते हैं तो प्लीज ऐसा ना करिए motivation की जरुबत है ये video बनाने में काफी effort लगता है और sir को भी time निकालना है और आपको वीडियो करना होगा तो संदिका ठीक है मैं कुछ time निकालता हूं किसी तरीके से तो आपके चैनल पर बहुत ज़ड़ा questions मुझा है तो उसका हम लोग की people पर सारी questions लिख रहे हैं जिससे उनको समझने में आसानी हो बहुत लोग नंबर चाहते हैं एक्चल में ऐसा है कि इतनी जादा नंबर की डिमांड हो रही है और सर को working hour में call हो जाते हैं जैसे सर का timing जो है working hour 10 से 6 तक है तो उसके बीच में सर कोट पर रहते हैं तक भी लोगों के पास सर के पास call आ जाती है तो उससे काफी disturbance हो जाती है तो इस वज़े से हम लोग नंबर देने में थोड़ा सा क्या करते हैं वो करते हैं कि नंबर ना दिया जाए और जहां तक हो सके हम वीडियो के थूह ही आप question पूचिए आप comment पूचिए या फिर facebook पे पूचिए twitter पे भी प करेंगे और सर से हम लोग को कुछ तरीका ढोट रहें ताकि आप लोगों की life बात हो सके नंबर तो नहीं किया जा सकता है क्योंकि लोग problem में होते हैं और उनको अपने solution के सिवा और कुछ नहीं चाहिए होता है उनको इससे नहीं मतलब है कि सर कहां पे है या कहां पे नहीं ह तो कहने को मतलब live session चलाएंगे तो live session में आप लोग question directly सर से पूछ सकते हैं और phone अगर आप लोग को करना है तो आप please 7 के बाद ही करिए शाम के time 7 या 8 बजे के बाद ही call करिए और सर से question पूछिए हैं तो सर हम लोग बनाते हैं सारे questions के list और फिर आपको देखे हैं और देत लोगों के question बहुत हैं और actually में लोग सर परिशान बहुत होते हैं तो उस time क्या होता है कि उनको बस चीज समझ में आठी कि सर आप ही मदद कर सकते हैं हैं मेभी आप court पे रहते हैं प्रॉब्लम होती है आपको लेकिन अब उसमें तो मैं सब जगे जा नहीं सकता जी तरी किसी को मुझसे मिलने की ज़रूरत नहीं है मेरे वीडियो से अगर में को कुछ सवाल करना है तो हम उसका जवाब वीडियो बना के दे देंगे हां आप question पूछे sir वीडियो में ही वो बता देंगे sir को आपसे कुछ return में नहीं चाहिए ना ही कोई कि कुछ फाइदे के लिए पस आपका फाइदा हो और इंडिया कमडी और श्ट्रांग हो और यहां का जो ला है और श्ट्रांग हो पस इसी वज़े से यह वीडियो बनाए जा रहा है ताकि यह लोगों को help मिल सके जो इन्यूसेंट लोग है जिनके पास पैसे बिलकुल नहीं है और जो कोट में जाते और बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आप दोगों को आने वाले वीडियो के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके थैंक्यू बारे मच्छ थैंक्पाव मच्छिए